दोस्तों, अगर आप भी भारतीय टीम को विश्व क्रिकेट की सबसे बेहतरीन टीम मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, न्यूजीलैंड के खिलाफ खेली गई टी ट्वेंटी सीरीज को जीतने के बाद अब भारतीय टीम बहुत ही जल्द साउथ अफ्रीका के दौरे पर जाने वाली है, जहां वो अफ्रीका टीम को धूल चटाकर पहली बार टेस्ट सीरीज को जीतने की कोशिश करेगी। हालांकि इस सीरीज से पहले भारतीय टीम को उप कप्तान के चोटिल होने के रूप में बहुत बड़ा झटका लग चुका है, लेकिन बावजूद उसके अपनी टीम को शानदार जीत दिलाने के लिए सभी भारतीय खिलाड़ी लगातार प्रैक्टिस करते हुए नजर आ रहे हैं और अपनी प्रैक्टिस को और भी ज्यादा बेहतर करने के लिए उन्होंने आपस में एक इंट्रा स्क्वाड मैच खेला है। चलिए दोस्तों, हम आपको बताते हैं इस इंट्रा स्क्वाड मैच की पूरी highlights के बारे में, लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि क्या भारतीय टीम साउथ अफ्रीका को उनके घर में ही हरा पाने में कामयाब हो सकेगी या फिर नहीं? इस बात का जवाब हमें नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। दोस्तों, टी ट्वेंटी विश्व कप में मिली हार के बाद भारतीय टीम लगातार अपने प्रदर्शन को बेहतर करने के लिए मुकाबले खेलती हुई नजर आ रही है, जहां उन्होंने पहले न्यूजीलैंड को टी ट्वेंटी सीरीज में हराया तो वहीं टेस्ट सीरीज में भी जीत हासिल की और उसके बाद अब पूरी तरीके से भारतीय टीम छब्बीस दिसंबर से साउथ अफ्रीका के खिलाफ बड़े मुकाबले की शुरुआत करेगी और इन मुकाबलों में खतरनाक प्रदर्शन करने के लिए पूरी की पूरी टीम शानदार तैयारी करती हुई नजर आ रही है और उन्होंने अपनी तैयारियों को और भी बेहतर करने के लिए आपस में एक इंट्रा स्क्वाड मैच खेला है, जिसमें एक टीम की कप्तानी virat kholi संभालते हुए नजर आए तो वहीं दूसरी टीम की जिम्मेदारी RishabhPant उठाते हुए नजर आए। और जहां एक तरफ virat kohli की टीम में ishankishan जैसे बेहतरीन बल्लेबाज के साथ साथ श्रेयस अय्यर और SuryakumarYadav जैसे 360 डिग्री बल्लेबाज थे, तो वहीं दूसरी ओर पंत की टीम में वेंकटेश अय्यर और ऋतुराज गायकवाड़ जैसे बल्लेबाज के साथ ही klrahul शामिल थे। तो वहीं दोस्तों, पंत की टीम में दीपक चाहर जैसे युवा सितारे और virat kohli की टीम में भुवनेश्वर कुमार, सिराज और अक्षर पटेल जैसे शानदार गेंदबाज शामिल थे। दोस्तों, इस मुकाबले की शुरुआत में virat kohli ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया और उनका यह फैसला इतना शानदार साबित हुआ कि ओपनिंग करते हुए virat kohli और ishankishan ने पहले ही ओवर में ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करनी शुरू कर दी, जिसे देखकर ऐसा लग रहा था कि मानो वो अफ्रीकी गेंदबाजों की पिटाई कर रहे हों। दोस्तों, दोनों ने पहले छह ओवर में यानी कि virat kohli की टीम ने गेंदबाजों की जमकर धुलाई करी और स्कोर को पचहत्तर के पार ले जाने में कामयाब रहे, जिसमें पैंतीस रन virat kohli ने जड़े और चालीस रन ishankishan के बल्ले से निकले। लेकिन दोस्तों, तभी पंत की टीम के गेंदबाज गेंदबाजी करने के लिए आए और उन्होंने आते ही दो बेहतरीन गेंद डालकर दोनों ओपनर को चलता कर दिया और इसी के साथ ही virat kohli की टीम का स्कोर सात ओवर के बाद दो विकेट खोकर पचासी रन था। दोस्तों, इसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए SuryakumarYadav मैदान में उतरे और उन्होंने इस मैच में शानदार बल्लेबाजी का प्रदर्शन करके दिखाया, जिसे देखकर तो अब अफ्रीका के गेंदबाजों को उनसे बचकर ही रहना होगा। दोस्तों, SuryakumarYadav ने इस प्रेक्टिस मैच में दीपक चाहर जैसे गेंदबाजों की जमकर धुलाई करी और वो टीम का स्कोर दस ओवर तक एक के पार ले जाने में कामयाब रहे। इसके बाद दोस्तों श्रेयस अय्यर काफी आक्रामक रूप से खेल रहे थे और उनका साथ देने आए SuryakumarYadav, जो पहले तो विपक्षी गेंदबाजों के सामने काफी ज्यादा संघर्ष करते हुए नजर आ रहे थे, लेकिन जैसे ही गेंदबाजी करने के लिए स्पिनर यजुवेंद्र चहल आए तब उन्होंने एक बार फिर से आक्रामक अंदाज से बल्लेबाजी करते हुए जमकर धुलाई करी और वो टीम का स्कोर 15 ओवर तक 155 रन के पार ले जाने में कामयाब रहे। और वहीं अंत में मोहम्मद शमी ने अपने यॉर्कर से इन दोनों की साझेदारी को तोड़ा और एक ही ओवर में दोनों का विकेट झटक कर विराट कोहली को दोहरा झटका दे दिया। और जैसे ही विराट कोहली की टीम निर्धारित 20 ओवर में एक रन बना सकी। दोस्तों एक सौ निन्यानवे रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरी पंत की टीम ने शुरुआत से ही जो क्लास लगाई है उसकी कल्पना तो विराट कोहली और उनकी टीम के खिलाड़ियों ने अपने सपनों में नहीं की होगी, क्योंकि जब युवा खिलाड़ी ऋतुराज गायकवाड़ और वेंकटेश अय्यर ओपनिंग करने के लिए उतरे तो आते ही दोनों ने विरोधी टीमों के गेंदबाजों के परखच्चे उड़ाकर रख दिए, जिसके चलते टीम का स्कोर मात्र छह ओवर में ही तिरासी रन पहुंच गया और पंत की टीम को अब चौदह ओवर में एक सौ पंद्रह रनों की दरकार थी और दोनों बल्लेबाजों का कहर विराट कोहली की टीम के गेंदबाजों पर जमकर टूट रहा था। दोनों ही बल्लेबाज भुवनेश्वर कुमार और सिराज जैसे टी ट्वेंटी के स्टार गेंदबाजों को भी अपने सामने कुछ नहीं समझ रहे थे और एक के बाद एक बड़े शॉट खेलते जा रहे थे, जिसके बाद टीम का स्कोर 10 ओवर में बिना विकेट खोकर 135 रन हो गया था। और अब जिस तरीके से मुकाबला आगे बढ़ रहा था उसे देखकर तो ऐसा लग रहा था कि पंत की टीम एक सौ अंठानवे के लक्ष्य को 20 ओवर से पहले ही हासिल कर लेगी। ये साबित कर दिया कि अब ये सभी बल्लेबाज पूरी तरीके से अफ्रीका के खिलाफ खेले जाने वाले मुकाबले के लिए तैयार हो चुके हैं, भारतीय टीम को जीत दिलाने में कामयाब रहेंगे। लेकिन दोस्तों आप सभी को क्या लगता है कि क्या विराट कोहली की कप्तानी में भारतीय टीम साउथ अफ्रीका में अपनी पहली टेस्ट सीरीज जीतने में कामयाब हो सकेगी या फिर नहीं? इस बात का जवाब हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा और ऐसी ही खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। धन्यवाद।